Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं तमिलनाडु की हिस्ट्री, जो कि हमारी ट्वेल्थ क्लास की चल रही है। तो फर्स्ट लेसन आपकी आ चुकी है, जिसमें कि हम लोग वॉरेन हेस्टिंग के बारे में देखे थे। आज हम लोग दूसरे गवर्नर के बारे में देखेंगे, जो कि है Lord Cornwallis. तो Lord Cornwallis की क्या-क्या, किस तरीके से उन्होंने काम किया, क्या न्यू रिफॉर्म लेकर आए हमारे इंडिया में, ईच एंड एवरी डिटेल्स हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेसन नंबर टू के साथ। Lord Cornwallis, इनकी जो कार्यकाल थी वो 1786 से लेकर 1793 के बीच में थी। लेसन स्टार्ट करने से पहले हम लोग देख लेते हैं कि क्या-क्या, किस किस टॉपिक के ऊपर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो थर्ड मैसूर वॉर देखें, थर्ड मैसूर वॉर देखेंगे और टीपू सुल्तान की एफर्ट देखेंगे कि वो कैसे यहाँ पे ब्रिटिश को हरा पाए। साथ ही एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म देखेंगे Lord Cornwallis की। नेक्स्ट यहाँ पे इनके द्वारा काफ़ी अच्छा जुडिशल रिफॉर्म किया गया है, उसके बारे में देखेंगे। पुलिस और दूसरे क्षेत्र की भी रिफॉर्म देखेंगे और क्या-क्या इनकी अचीवमेंट थी, ये सारी चीज़ें देखेंगे। तो कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो UPSC के साथ साथ, आपको उसमें एक तो Modern History से इस तरीके की क्वेश्चन आती है, किसी न किसी गवर्नर जनरल के बारे में पूछा जाता है, तो इसलिए आपको सबके बारे में कुछ ना कुछ पता होना चाहिए। तो Lord Cornwallis जो कि वॉरेन हेस्टिंग के बाद आए, वो भी 1786 में, वो एक इन्फ्लुएंशियल और एरिस्टोक्रेटिक फैमिली से बिलोंग करते थे। It means कहने का मतलब है कि उनका जो पॉलिटिकल कनेक्शन था वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा था। उनके फैमिली में भी बहुत सारे पॉलिटिशियन थे, तो इसलिए वो पॉलिटिशियन फैमिली से ही बिलोंग करते थे। उन, उनको यहाँ पे जो क्लोज फ्रेंड है प्राइम मिनिस्टर के, पिट और जो डुंडास थे, उनके क्लोज उनको चुना गया। साथ ही वो यहाँ पे इन्फ्लुएंशियल मेंबर भी रहे बोर्ड ऑफ कंट्रोल के, और वो खुद को भी कहते हैं कि वो काफ़ी ज़्यादा रिमार्केबल सोल्जर भी रहे अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस में। It means कि उनके द्वारा काफ़ी अच्छा काम भी किया गया है, वो खुद को ऐसा यहाँ पे रिमार्क करते हैं। साथ ही यॉर्क टाउन में 1781 में वो खुद को सरेंडर कर दिए थे अमेरिकन ट्रूप्स के सामने, क्योंकि उनकी रेपुटेशन स्पॉइल ना हो इसलिए वो ऐसा काम किए थे। बट कोई ना, वो आज भी अपने कॉन्फिडेंस को काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करते और जब वो अमेरिका से रिटर्न हुए तो उनको यहाँ पे इंडिया में गवर्नर जनरलशिप का एक पोस्ट उनको दिया गया। कॉर्नवालिस जो कि एक strong sense of public duty वो समझते हैं कि अपनी, अपने आप को अगर वो इस पोस्ट में आते हैं तो पब्लिक लिए वो काम करना चाहते हैं और पब्लिक लिए काम जो भी करना है वो इस चीज़ को बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं। पार्लियामेंट यहाँ पे प्रिपेयर कर रही थी कि उनको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीगल पावर दिया जाए, जिससे कि वो जो रेडिकल रिफॉर्म है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ बंगाल में, तो वो यहाँ पे लेकर आए। उनके द्वारा जो पिट्स इंडिया एक्ट 1786 है, 1786 में इसको अमेंड किया गया और उसके बाद जो डिसीजन था मेजोरिटी ऑफ his council, उसको ये ओवर रूल भी कर रहे थे जब भी ज़रूरत पड़ रहा था तब। जो अपॉइंटमेंट हुआ था कॉर्नवालिस का, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था हमारे इंडिया, इंडिया के अगर हम लोग पर्सपेक्टिव में देखें। एक न्यू ट्रेडिशन चलते आ रहा था कि जो भी पर्सन यहाँ पे एरिस्टोक्रेटिक फैमिली से बिलोंग कर रहे हैं उनको यहाँ पे गवर्नर जनरल का पोस्ट जो है वो दिया जाता था। तो ये काफ़ी गुड फॉर्चून था कि वो यहाँ पे एक्सीलेंट टीम थे सबॉर्डिनेट के, जो कि इनके बहुत सारे लोग थे जैसे कि जॉन शोर थे, जेम्स ग्रांट थे, तो इनका इतना नाम याद करने की ज़रूरत नहीं है। अब आते हैं मेन मुद्दे पे जो कि है टीपू सुल्तान और थर्ड मैसूर वॉर।
तो ट्रीटी ऑफ मैंगलोर जो कि 1784 में था, यहाँ पे देखने को मिला मिलिट्री स्ट्रेंथ, यानी कि मैसूर में जो मिलिट्री स्ट्रेंथ था वो यहाँ पे ट्रीटी ऑफ मैंगलोर से निकल कर आया और फिर यहाँ पे एक्सपोज हुआ कि इंग्लिश कितने ज़्यादा वीक है और इसी के साथ टीपू की जो स्ट्रेंथ थी, पावर थी, वो और ज़्यादा बढ़ते जा रही थी। जैसे उनके फादर भी चाहते थे कि इंग्लिश को इंडिया से एकदम से एलिमिनेट कर देना, तो उसी तरीके से टीपू का भी यही मुद्दा रहा था। उनकी अपनी खुद की डिज़ाइन थी कि वो कैसे यहाँ पे आगे बढ़ेंगे और साथ ही साथ वो कैसे अपने फादर की जो सपने हैं उसको पूरा करेंगे। तो उसके बाद हम लोग देखें कि क्या कारण था जो थर्ड मैसूर वॉर हुआ। तो टीपू सुल्तान जो है अपने पोजीशन को और ज़्यादा मजबूत करते गए और बहुत सारे इंटरनल रिफॉर्म भी किए, जहाँ पे भी उनको लगा कि उनके एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ भी त्रुटि है तो उस चीज़ को वो रिफॉर्म करते गए। साथ ही साथ इससे जो वॉरिज थी, ब्रिटिशर्स की जो परेशानी थी वो बढ़ती गई, जो निज़ाम ऑफ हैदराबाद और जो मराठास थे उनकी भी परेशानी इससे बढ़ती गई। साथ ही साथ आप देखो कि टीपू जो थे वो यहाँ पे फ्रांस का हेल्प ले रहे थे, टर्की का हेल्प ले रहे थे, साथ ही साथ उनकी अपनी टेरिटरी भी वो एक्सपेंड करते जा रहे थे अपने नेवर के हिसाब से, मीन्स नेवर के हेल्प से वो अपनी टेरिटरी को भी और बड़ा करते जा रहे थे। 1784 में क्या हुआ कि ब्रिटिश के द्वारा एक ट्राइपार्टाइट अलायंस को यहाँ पे कंक्लूड किया गया, यानी कि तीन कंट्री, तीन गवर्नमेंट या तीन लोग मिलकर अगर किसी एग्रीमेंट में साइन करते तो उसे हम लोग ट्राइपार्टाइट अलायंस कहते हैं। तो यहाँ पे इसको कंक्लूड किया गया किसके किसके साथ, तो यहाँ पे ब्रिटिशर, निज़ाम और मराठास एक साथ हो गए और ये टीपू के अगेंस्ट में जो है एक साथ मिलकर ये काम करने लगे। वॉर जो है 1790 में स्टार्ट हुआ, वो भी इंग्लिश और टीपू के बीच में। ये तीन फेजेस में लड़ाई किया गया। फर्स्ट फेजेस जो था वो यहाँ पे जब मेंडियो यानी कि जो मद्रास के गवर्नर थे वो यहाँ पे इनिशियली डायरेक्ट कर रहे थे कि मैसूर में घुसना है, बट टीपू जो है वो रैपिड मूवमेंट किए और जितनी भी प्रोग्रेस हो रही थी इंग्लिश ट्रूप्स की उनको वो रो-, रोके। और उसी के साथ आप देखो कि इसी के साथ कॉर्नवालिस जो थे अपने आप को कमांड, अ, वो लिए स-, दिसंबर 1719 में, और ये बिगिनिंग थी सेकेंड फेज़ ऑफ वॉर का, जिसमें कि आप देखो वेलोर से मार्च होना स्टार्ट हुआ और उनके द्वारा बैंगलोर को कैप्चर किया गया था 1791 में। बट टीपू की जो ब्रिलियंट स्ट्रैटेजी थी वॉर को लेकर, तो वो यहाँ पे कॉर्नवालिस और टीपू जो है मिलकर वो रिट्रीट किए मैंगलोर को, क्योंकि, अ, मैंगलोर में बहुत प्रोविज़न की कमी थी। जो थर्ड फेज़ था वॉर का वो फिर स्टार्ट हुआ जब यहाँ पे टाइमली मदद किया गया मराठास के द्वारा और बहुत सारे प्रोविजंस जो है उनको हेल्प किए। फिर उनकी कंपेन्स भी रिज्यूम हुई और फिर यहाँ पे श्रीरंगपट्टनम जो है उनके अगेंस्ट में मार्च स्टार्ट हो गया। इस टाइम आप देखो कि टीपू को जो है वह बहुत सारे डिसएडवांटेजेस देखने को मिला। जो स्वीफ्टली यहाँ पे इंग्लिश फोर्सेस जो थे वो हिल फोर्ट को, जितने भी श्रीरंगपट्टनम के अगल बगल जितने भी हिल फोर्ट थे वो सबको वो कैप्चर करते जा रहे थे और फाइनली 1792 फरवरी तक उन्होंने उसको सीज भी कर लिया। उसके बाद क्या हुआ कि ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम जो है साइन किया गया टीपू सुल्तान के साथ और ब्रिटिशर्स जो है वो मिलकर इसको साइन किए। और ये टर्म ऑफ द ट्रीटी में क्या क्या था, टीपू जो थे वो अपनी खुद की जो डोमिनियन थी, उनका खुद का जो पावर था, वो सब कुछ यहाँ पे दे दिए और उनको यहाँ पे वॉर इंडिमनिटी भी पे करना पड़ा। यानी कि वॉर के टाइम में जितने भी जो खर्चे हुए और जितना नुकसान हुआ, वो सारे मनी के रूप में टीपू को जो है यहाँ पे पे भी करना पड़ा। साथ ही दोनों साइड अग्री हो गए कि जो भी वॉर के प्रिजनर है, उनको वो रिलीज़ कर देंगे। It means कि जो यहाँ पे थर्ड मैसूर वॉर हुई, उसमें टीपू हार के भी जीत गया और टीपू को ही यहाँ पे नुकसान हुआ और फाइनली ब्रिटिशर्स यहाँ पे जीत गए। जो ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपत्तनम है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जस्ट because क्योंकि साउथ इंडिया की अगर आप हिस्ट्री में देखोगे ना तो ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपत्तनम जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि ब्रिटिशर्स के द्वारा बहुत लार्ज टेरिटरी, जैसे आप मालाबार कोस्ट देखोगे तो मालाबार कोस्ट आपको केरल वाला रीजन देखने को मिलेगा, तो वो पूरा रीजन जो है ब्रिटिशर्स के द्वारा हड़प लिया गया था ये ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपत्तनम के द्वारा। साथ ही साथ जो बरामल डिस्ट्रिक्ट था, डिंडुगल था, ये सारे एरिया को ब्रिटिशर्स अपने अंदर ले आए थे। इस वॉर के बाद जो मैसूर का स्ट्रेंथ था ना, वो धीरे धीरे कम होने लगा और टीपू जो थे वो भी हारते गए, बट टीपू डिस्ट्रॉय नहीं हुए थे, ठीक है। टीपू सुल्तान बहुत ही ज़्यादा ग्रेट और बहुत ही ज़्यादा पावरफुल सुल्तान थे, बट कहीं ना कहीं वो हार गए गलती से ही, बट कोई नहीं। और इसके बाद क्या क्या रिफॉर्म हुआ, तो इंटरनल रिफॉर्म किया गया कॉर्नवालिस के द्वारा, जो कि तीन तरीके से हम लोग पढ़ेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म क्या क्या किया गया, उसके बाद परमानेंट सेटलमेंट या फिर इसको रेवेन्यू रिफॉर्म भी कहते हैं, और जुडिशियल और कुछ और भी रिफॉर्म्स है उसके बारे में भी देखेंगे। एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म के बारे में देखें तो कॉर्नवालिस के द्वारा बहुत ही महान काम किया गया कि वो सिविल सर्विस की जो प्योरिफिकेशंस है उसको अच्छे तरीके से वो किए, क्योंकि सिविल सर्विस में भी करप्शंस था। पहले आप लोग देख रहे थे कि जो ब्रिटिशर्स आए थे वो अपने सिविल सर्वेंट को लेकर आते थे, यानी कि वो अपने कलेक्टर वगैरह को लेकर आते थे, और कलकत्ता की जितनी भी डिस्ट्रिक्ट थी उसमें जो भी हेड होते थे वो अपने यहाँ के जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होते थे उनको बैठाते थे। लेकिन इंडिया में भी जब सिविल सर्विस एग्जाम स्टार्ट हुआ तो उसकी प्योरिफिकेशंस होनी थी, जो कि कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया कि सही तरीके से, ऑनेस्ट तरीके से जो पब्लिक सर्वेंट है वो यहाँ पे आए, उनकी एम्प्लॉयमेंट जो है वो यहाँ पे दे, जो भी कैपेबल है उनको दिया जाए। साथ ही उनका एम था कि जो इकॉनमी है और सिंप्लीफिकेशन हो, प्योरिटी हो, उनके द्वारा जो सर्वेंट ऑफ द कंपनी थे उनको अनपेडेड भी यहाँ पे फाउंड किया गया कि उनको उतना पेड भी नहीं किया जाता है। साथ ही वो यहाँ पे हाई कमीशन भी वो रिसीव करते थे रेवेन्यू के ऊपर। इसके साथ साथ उनको यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल प्राइवेट ट्रेड भी देखने को मिला रिलेटिव और फ्रेंड्स के नाम पे। कॉर्नवालिस जो थे वो एडमिनिस्ट्रेशन में जितनी भी करप्शन थे ना उसको वो क्लीन कर रहे थे, और जो भी एक अलग तरीके का इनका सिस्टम चलता था जिसमें कि स्मॉल सैलरीज पे करना है और जो गलत तरीके के काम है उसको भी अलाउ करना है, तो ये सारी चीज़ों को ये सही करते गए। फर्दर आप देखो कि कॉर्नवालिस जो है पॉलिसी ऑफ मेकिंग अपॉइंटमेंट, इसको ये इनॉग्रेट किए कि सही तरीके से जो है अपॉइंटमेंट होनी चाहिए, उसके लिए एक बेहतरीन पॉलिसी लेकर आया गया और इसी के साथ जो है इंडियन सिविल सर्विस का फाउंडेशन भी हुआ। यहाँ पे आप देखो कि जो मेजर रिफॉर्म्स था, वो था कॉर्नवालिस के द्वारा कि वो तीन ब्रांचेस को सेपरेट किए। जो आज के डेट में हम लोग देखते हैं ना कि जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और जो लेजिस्लेटिव है वो तीन बॉडी अलग अलग है, लेकिन ये आइडिया हमारा यहाँ से निकल कर आया। लेकिन यहाँ पे जो अलग हुआ वो कमर्शियल, जुडिशियल और रेवेन्यू को अलग किया गया, जो कि तीन इंपॉर्टेंट बॉडी था उस समय का। जो कलेक्टर्स थे, किंग पिंग्स थे एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के, उनको यहाँ पे उनकी जुडिशियल पावर को कम किया गया, उनके काम को भी कम किया गया, क्योंकि मेयरली वो यहाँ पे रेवेन्यू को कलेक्ट करते थे। तो लास्टली इनका काम क्या रह गया कि रेवेन्यू को कलेक्ट करना। उसके बाद क्या हुआ, जुडिशियल रिफॉर्म्स देखते हैं। जुडिशियल रीऑर्गेनाइजेशन के काम पे अगर हम लोग देखें तो कॉर्नवालिस जो थे उनको यहाँ पे सिक्योर किया गया सर विलियम्स जॉन की सर्विसेज, जो कि उस समय के जज थे, ग्रेट स्कॉलर थे। यहाँ पे अगर हम लोग सिविल कोर्ट और क्रिमिनल कोर्ट के बारे में देखें तो इसको भी बहुत अच्छे से रिकॉग्नाइज़ किया गया। जैसे कि वॉरेन हेस्टिंग्स बना के गए थे दो तरीके का कोर्ट, क्रिमिनल केसेस के लिए क्रिमिनल कोर्ट और यहाँ पे सिविल केसेस के लिए सिविल कोर्ट। तो जो टॉप जुडिशियल सिस्टम में आप देखो तो हाईएस्ट सिविल और जो क्रिमिनल कोर्ट ऑफ अपील था, सिविल कोर्ट जिसका नाम था सदर दीवानी अदालत और क्रिमिनल कोर्ट जिसका नाम है सदर निज़ामत अदालत। तो ये नाम तो वॉरेन हेस्टिंग्स के द्वारा ही लाया गया था, जो कि कंटिन्यू कर रहे थे Lord Cornwallis, और जो कि यहाँ पे ये दोनों कोर्ट कहाँ फंक्शन कर रहे थे तो कलकत्ता में, ठीक है। और दोनों कोर्ट कोर्ट को कौन प्रिसाइड करते थे तो गवर्नर जनरल और इनके काउंसिल। साथ ही साथ यहाँ पे four provincial court of appeal भी लाया गया, जो कि एक तो कलकत्ता में था ही, उसके बाद जो है ढाका, मुर्शिदाबाद और पटना में भी आया। साथ ही साथ अब उस समय के जो सिटी और जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट थे वो यहाँ पे यूरोपियन जज के अंदर काम कर रहे थे। हर एक डिस्ट्रिक्ट में आप देखो कि एक कोर्ट होता है। साथ ही साथ ऑलरेडी ऐसा कहा गया कि जो कॉर्नवालिस है वो भी यहाँ पे जो कलेक्टर की ड्यूटीज़ थी, उनकी जुडिशियल पावर थी, वो तो ये ख़त्म कर कर चुके थे। तो इसी के साथ क्या हुआ कि जो डिस्ट्रिक्ट जज थे वो यहाँ पे अपॉइंट किया गया हर एक डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो जो कलेक्टर थे उनका बहुत ज़्यादा पावर दिया गया था पहले, तो उनकी जुडिशियल पावर को ख़त्म करके मेन एक ही पावर रख दिया गया कि अब वो रेवेन्यू को कलेक्ट करेंगे, और बाकी जो डिस्ट्रिक्ट जज है उनको यहाँ पे अपॉइंट किया गया कि वो यहाँ पे केसेस को देखेंगे। तो जो डिस्ट्रिक्ट जज का फंडा निकल कर आया वो किसके द्वारा निकल कर आया, ये Lord Cornwallis के द्वारा निकल कर आया, ठीक है। इंडियन जज और जिसको हम लोग मुंसिफ भी कहते हैं वो सारे कोर्ट में अपॉइंट किए गए, यानी कि bottom of the judicial system में। क्रिमिनल केसेस में आप देखो तो मुस्लिम लॉ जो था वो इम्पोज किया जा रहा था और उसको फॉलो किया जा रहा था, और सिविल केसेस में जो हिंदू और मुस्लिम लॉ थे वो यहाँ पे फॉलो किए जा रहे थे जो उनका रिलीजियस है। इन सूट बिटवीन हिंदू और मुस्लिम जो जज थे वो यहाँ पे अथॉरिटी को डिसाइड करते थे। कॉर्नवालिस जो थे वो मर्सीफुल थे बाय टेम्परामेंट, बट कोई नहीं। कॉर्नवालिस जो थे वो बेटर नोन थे, यानी कि उनको कानून का बहुत अच्छे तरीके से ज्ञान था। With the help of his colleague George Barlow, Cornwallis जो है एक बहुत अच्छा खासा कॉम्प्रिहेंसिव कोड प्रिपेयर किए थे, जिसमें कि सारे फील्ड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन को जुडिशियल, पुलिस, कमर्शियल, फिस्कल, ये सारी चीज़ें इंक्लूड की गई। कोड कहने का मतलब है कि एक सेट ऑफ रूल्स लाया गया जिसमें कि एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क कैसे होगा, जुडिशियल वर्क कैसे होगा, पुलिसिंग कैसे काम करेगी, कमर्शियल पर्पसेज के बेसिस पे कैसे काम होगा, फिस्कल कैसे काम होगा, तो ये सारे जो है उस कोड्स में रखे गए। ये जो कोड था ये यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ मॉन्टेस्क्यू के बेसिस पे था, जो सेपरेशन ऑफ पावर कहा जाता है। तो सेपरेशन ऑफ पावर जिसमें कि हम लोग देखते हैं कि जुडिशरी की अलग पावर होती है, एग्जीक्यूटिव की अलग पावर होती है, लेजिस्लेटिव की अलग पावर होती है। तो कॉर्नवालिस के द्वारा यही फंडे को अपनाया गया। अब पुलिस रिफॉर्म लाया गया, क्योंकि आपको पता है कि पुलिस भी उस समय बहुत ही ज़्यादा करप्शन में भरी पड़ी रहती थी, तो यहाँ पे इफेक्टिव इम्प्लीमेंट किया गया। जुडिशल रिफॉर्म्स का जो है इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन किया गया, जिससे कि जो पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें अच्छे तरीके से रीऑर्गेनाइज की गई। जो डिस्ट्रिक्ट जज थे वो यहाँ पे आप पुलिस को कंट्रोल करने लगे। हर एक डिस्ट्रिक्ट जो है वो थानाज और पुलिस सर्किल, हर एक थानाज में ये डिवाइड हुआ। पुलिस सर्किल जो थे वो हर एक ट्वेंटी स्क्वायर माइल्स में वो लगाए गए और इसको आप देखो कि इंडियन ऑफिसर्स के अंडर में रखा गया, जिसको कि आज के लैंग्वेज, लोकल लैंग्वेज में हम लोग दरोगा कहते हैं। तो दरोगा के अंदर ये सारे पुलिस सर्किल आने लगे। पुलिस ऑर्गेनाइजेशन जो था वो उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं था, लेकिन अगर हम लोग मैशमैन के वर्ड्स में देखें तो जो दरोगा थे वो सबसे ज़्यादा अनलिमिटेड पावर उनको दिया जाता था कि वो एक्सटॉर्ट भी कर सकते हैं और साथ ही साथ वो जो मन चाहे वो कर सकते हैं। तो ऐसा था दरोगा का उस समय का पावर। हालांकि आज भी उनको पावर है, बट ठीक है। अदर रिफॉर्म्स देखते हैं। कॉर्नवालिस के द्वारा बोर्ड ऑफ ट्रेड को रेफर्ड किया गया, जिसमें कि जो कमर्शियल इन्वेस्टमेंट की जाती थी कंपनी में तो उसको ये मैनेज करते थे। और यहाँ पे चार्ल्स ग्रांट के मदद से वो यहाँ पे बहुत सारे एब्यूसेस और जो करप्ट प्रैक्टिसेस थी, जो गलत तरीके का प्रैक्टिसेस चल रहा था, वो इसको हटाए। फेयर ट्रीटमेंट यहाँ पे वेवर्स को दिया गया, इंडियन वर्कर्स को दिया गया। तो जहाँ पे भी छोटी-छोटी जगह पे भी जो भी बुराइयाँ थी, कूटनीतियाँ थी, तो उनको भी कॉर्नवालिस के द्वारा कोशिश किया गया कि उन सारी चीज़ों को भी हटाया जाए। अब यहाँ पे कॉर्नवालिस का एस्टिमेट अगर हम लोग देखें तो ये ब्लू ब्लडेड एरिस्टोक्रेट थे, यानी कि ये अच्छे खासे यहाँ पे काम कर रहे थे। उनके द्वारा अपनी ड्यूटी जो है बिना डरे और बिना किसी के प्रेशर, बिना किसी के दबाव में वो अपनी ड्यूटी डिस्चार्ज करते थे। उनकी लाइफ भी जो थी वो ड्यूटी और सेक्रीफाइसेस पे ही बेस्ड थी। साथ ही साथ जो डेंजर था, टीपू का जो पावर बढ़ते जा रहा था, उसके डेंजर को वो परसीव किए, उसको कर्टेल भी किए, जो कि बहुत ही कहीं ना कहीं सही भी कहा जाता है। एज एन एडमिनिस्ट्रेटर अगर देखें तो उन्होंने कंपनी की पोजीशन को इंडिया में बेहतरीन तरीके से कंसोलिडेट किया और जो ट्रेडिशन था उसको बहुत अच्छे तरीके से एफिशिएंट किया, प्योर एडमिनिस्ट्रेशन वो लेकर आए और साथ ही साथ जो भी डिफेक्ट था permanent settlement of land revenue, उसको भी वो सारे डिफेक्ट्स को यहाँ पे, तो परमानेंट सेटलमेंट जो लैंड रेवेन्यू था उसमें भी डिफेक्ट्स थे, उनके एडमिनिस्ट्रेटिव और जुडिशियल रिफॉर्म में भी काफ़ी ज़्यादा डिफेक्ट्स थे। तो इन सारी चीज़ों को उन्होंने बहुत बेहतरीन तरीके से हटाया। साथ ही साथ उनको यहाँ पे इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का फादर भी कहा जाता है और फाउंडर भी कहा जाता है, जिस तरीके से वो क्लीन सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन और एफिशिएंट सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर चले। तो कई बार ये आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि founder of Indian administrative service किसको कहा जाता है, तो ये है Lord Cornwallis. तो I hope कि आप लोग सही तरीके से समझे होंगे। सर जॉन शोर है जो कि यहाँ पे कॉर्नवालिस के बाद आए थे एज ए गवर्नर जनरल, और उनकी एडमिनिस्ट्रेशन जो थी वो अनइवेंटफुल रही है। तो काफ़ी अच्छी लेसन थी, इसमें हम लोग पूरी डिटेल में कॉर्नवालिस के बारे में पढ़े। तो सबसे पहले हम लोग ने देखा कि क्या कॉजेज़ थी, कोर्सेज थी जो कि थर्ड मैसूर वॉर हुआ।
और क्या चेंजेस किया गया एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी में, जुडिशियल रिफॉर्म, रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ पुलिस और क्या क्या एस्टिमेट थे, ये सारी चीज़ें हमने देखा। आइए कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। अगर आपको लगता है कि आपको आंसर देना चाहिए कमेंट बॉक्स में तो ज़रूर दीजिए, जिससे कि आपकी जो मेमोरी है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी। आप चैप्टर में कितने अच्छे तरीके से समझ पाए हो, जब आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे तभी आप इस चीज़ को फील कर पाओगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन है कि Lord Cornwallis के द्वारा क्या इंट्रोड्यूस किया गया, महलवारी system, permanent revenue system settlement या फिर रैयतवारी सिस्टम या फिर जागीरदारी सिस्टम। तो कमेंट डाउन द आंसर. और फिलिंग द ब्लैंक्स है कि Lord Cornwallis जो थे उनके द्वारा लॉ कोड बनाया गया with the help of his colleague. तो कौन से कलीग थे जिनके द्वारा वो एक सेट ऑफ रूल्स बनाए थे। साथ ही मैच द फॉलोइंग है कि ट्राइपार्टाइट जो अलायंस है, तीन अलायंस थी, वो कब हुआ, ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपत्तनम कब हुआ, ट्रीटी ऑफ मैंगलोर कब हुआ और जो पिट्स इंडिया एक्ट है उसका अमेंडमेंट कब किया गया था। तो ये सारे कुछ क्वेश्चंस हैं जिसके आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में बतानी है। साथ ही इस पीडीएफ को मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप जो कि हमारा Resource Point-UPSC के नाम से, वहीं पे आपको इसकी टेल-, अ, जो पीडीएफ है वो मिल जाएगी। साथ ही साथ आपको अगर ये लेसन अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए। आप इस लेसन को और कंटिन्यू करना चाहते हो कि आपको आगे के भी चैप्टर्स मिलते रहे तो उसके लिए आपको लाइक करना होगा, और फिर भी कोई अगर डाउट कोई सजेशन है तो आप कमेंट कर सकते हो। तो मिलते हैं हम लोग कल, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.